टीव इंडस्ट्री में काम कर रही हैं सभी अभी नेतरियां अपने पैरों पर यूँ खड़ी हो गई हैं कि आज उनके पास सब कुछ है और किसी चीज की कोई कमी नहीं है तबी तो वो आज बेहत लगजरी लाइफस्टाइल जीती हुई अपनी अमीरी दर्शा रही हैं लेक आज हम आपको छोटे परदे की टॉप सिक्स अभी नेतरियों की शुरुवाती जिन्दगी के बारे में बताएंगे जिसे जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे तो फिर आईए जानते हैं उन एक्ट्रेस के बारे में इसके चलते है आक्ट्रेस शिवांगी के सारे सपने और खौहिशें हमेशा से पूरी होती आई हैं इसके साथ अपने दमपर टीवी की सबसे सक्सेसफुल आक्ट्रस बनी सरगुन कॉर लूथरा ने शुरुवाती जिन्दगी बहुत गरीबी में काटी है जी हाँ एक वक्त ऐसा था कि इन्हें दो वक्त की रोटी भी नसीब नहीं होती थी और ये दरदर की ठोकरें खाती थी हाला कि एक कुछ अलग-अलग फील्ड्स में जॉब करके अपना घर चलाती थी तबी तो इन्हें अपने घर के बुरे हालातों की बज़े से कॉलेज ड्रॉप आउट करना पड़ा था क्यों तो गुम है किसी के प्यार में फेम अक्टरिस आईशा सिंग बहुत पढ़ी लिखी है और इन्होंने लाओ की डिग्री हासल कर ली है पर आपको बता दे इतनी आसानी से ही इस मकाम तक नहीं पहुची है बलकि इन्होंने भी शुरुआती दिनों में बहुत गरीबी क जिन्दगी काटी है और दूसरों के मदद से इन्होंने अपना गुजारा किया है पर आज ही अपने बलबूते पर इतनी कामयाब आक्टरिस बन चुकी है कि ये खुद दूसरों को सहारा देती है अपने शुदारियां में एनराई लड़की बनने का खुद देखने वाली आक्टरिस इशा मालविय की शुरुआती जिन्दगी भी बहुत दर्दनाग गुजरी है जी है इनका परिवार बहुत गरीब था इसे लिए ये कुछ एफर्ट नहीं कर पाती थी यहां तक इनके घर में एक टाइम का खाना दो टाइम खाये जाता था और जब ये स्कूल जाती थी तो इन्हें पैदल जाना पड़ता था और दूसरों के पैसे उधार मांगकर अपना गुजारा करना पड़ता था बहुत ही कम समय में टीवी की काम्याब आक्ट्रेस बनी रीम शेक के भी शुरुआती दिनों में घर के हालात इतने बुरे थे कि इनने प刀स साल की उमर में काम करना पड़ा था जी हाँ 5 साल की उम्र में ही अपने घर से बाहर निकल गई क्योंकि इनके पिता के पास भी कोई रोजगार नहीं था जिसके चलते इनका परिवार एक एक पैसे का मोहताज था पर आज ये इतनी अमीर हो गई है कि इनके पास किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है कर दो बाहर नहीं है